Hello students, तो हम लोगों ने अभी तक सेशन फोर तक कर लिया है, चैप्टर फोर कर रहे हैं हम लोग। अब चैप्टर फोर के सेशन फाइव में हम लोग आ गए। इसके पहले हमने डिफरेंट डिफरेंट डॉक्टर्स के बारे में जाना था कि कौन किसका डॉक्टर है, हड्डियों के डॉक्टर को क्या बोलते हैं, आंखों के डॉक्टर को क्या बोलते हैं, दिमाग के डॉक्टर को क्या बोलते हैं, जो नर्वस सिस्टम और स्पाइनल सिस्टम से डील करता है, जो माइंड और इमोशन से डील करता है उनको क्या बोलते हैं। तो हमने इन सभी डॉक्टर्स के बारे में जान लिया है। अब इसी के बारे में आगे फर्दर पढ़ेंगे। So let's start session five. So this is inside you internist, जो हमने कल पढ़ा था। इंटर्निस्ट हमने क्या पढ़ा, क्या पढ़ा था, जो आपका ब्लड सैंपल लेगा या यूरिन का सैंपल लेगा और आपका डायग्नोस्टिक करेगा और बताएगा क्या कि आपके अंदर चल क्या रहा है, कौन सा पैथोजन है जिसकी वजह से आप बीमार पड़ रहे हैं, आपको क्या बीमारी है ये। तो इटर्निस्ट और इटर्नल ये दोनों सेम लैटिन रूट से डिराइव हुए हैं, जिसका नाम है इटर्नस। इटर्नस का मतलब क्या होता है, इनसाइड। इंटरनल भी यहीं से आया है। एग्जाम में सुनोगे ना, हमारा इंटरनल मार्क्स इतना है, एक्सटर्नल मार्क्स इतना है। इंटर्न का मतलब अंदर, इनसाइड, ठीक है। The internist is a specialist in eternal internal diseases, ठीक है। इंटर्निस्ट, इंटरनल, ये क्या है, और जो इंटरनल होता है, इंटरनल जो स्पेशलिस्ट होता है वो इंटरनल मेडिसिन में होता है। In the exploration of your insides, आपके अंदर क्या चल रहा है उसके उसके बारे में वो एक्सपर्ट होता है, वो एक्सप्लोर करता है उसको। This physicians determines the state of your internal organs in order to discover what's happening within your body. आपके अंदर क्या हो रहा है सिंपली, एंड आपको जो परेशानी हो रही है वो किस वजह से हो रही है, कॉज। इसको इंटर्निस्ट को इंटर्न से मत कंफ्यूज करिएगा, ठीक है। इंटर्न क्या होता है, जो कहीं कहीं पर जाते हैं, जैसे कि ऑफिसेज में जाते हैं, नए नए ग्रेजुएट बच्चे हैं वो जाते हैं और वहाँ पे कहते हैं कि सर मुझे काम पर रख लो, वो काम सीख रहे हैं, तो दे आर इंटर्न्स, ठीक है। इनको भी इंटर्न पढ़ते हैं, वो इंटर्निस्ट है। इंटर्निस्ट क्या होता है, आपका अंदर बॉडी में क्या चल रहा है उसको डायग्नोस्टिक करता है और बताता है किस पैथोजन की वजह से आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है। और इंटर्न जो होता है वो कहीं जाता है, अप्रेंटिसशिप करता है। देखो यहाँ लिखा हुआ है अप्रेंटिसशिप, अप्रेंटिस, अप्रेंटिसशिप। इसमें क्या किसका एग्जाम्पल दिया है, देखो ये कह रहा है कि मेडिकल ग्रेजुएट जाते हैं वो हॉस्पिटल्स में क्या करते हैं, अप्रेंटिसशिप करते हैं, अप्रेंटिसशिप। अब डॉक्टर्स फॉर वुमेन हम लोग जानते हैं, जो औरतों की डॉक्टर होते हैं उनको क्या बोलते हैं, गायनिकोलॉजिस्ट। गायनिक मतलब औरत। इसके पहले हम लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं, मीजोगाइनी पढ़ चुके हैं। मीजोगाइनी कौन, हेटर ऑफ वुमेन, डॉक्टर है वो जो वुमेन के एलिमेंट्स में जो एक्सपर्ट है वो कौन है, गायनिकोलॉजिस्ट है। Greek word gynae women plus logos, logos मतलब science, etymologically gynaecology is science of women, ठीक, गायनिकोलॉजिकल। और ये ऑब्स्टेट्रिशियन, ऑब्स्टेट्रिशियन क्या होता है? अभी हमने देखा था ऑब्स्ट्रिक्स, ये क्या होता है? मिडवाइफ। मिडवाइफ मतलब जो बच्चों, जो क्या बोलते हैं उसको, जो डिलीवरी कराएगी, जो क्या कराएगी, बच्चों का केयर करेगी जस्ट आफ्टर द बर्थ। और जो बर्थ का प्रोसेस, जो बर्थ का टाइम होता है उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? पार्चुरेशन। पी आर ए, अगर ये सब आ जाए, P R A T A T U A T I O N, parturition. Parturition क्या होता है? जब बच्चा जो है डिलीवर होता है उस प्रोसेस को कहते हैं पार्चुरेशन। और ये कराता कौन है? मिडवाइफ कराती है। मिडवाइफ को बोलते क्या है अच्छी english में, लैटिन में क्या बोलते हैं पहले तो ऑब्स्टेट्रिक्स, और अच्छी english में ऑब्स्टेट्रिशियन, ठीक है, ऑब्स्ट्रे ऑब्स्टेट्रिशियन ये रहा। Which which in turn has its source in Latin verb to stand, ठीक है। इस, इसका मतलब क्या है लैटिन में ऑब्स्ट्रिक्स का, ऑब्स्टेट्रिक्स का मिडवाइफ, और और ज़्यादा सोर्स में जाओगे तो उसका मतलब स्टैंड। तो जब डिलीवरी का टाइम होता है, लेबर का टाइम होता है, लेबर मतलब जब बच्चा पैदा हो रहा है तो उस टाइम पेन होता है, तो जो प्रोसेस है उसको लेबर कहते हैं। लेबर में कुछ औरतें खड़ी होती है साइड में, स्टैंड, उनको मिडवाइफ्स कहते थे, तो यहीं से वो वर्ड आया है। और ये करती क्या थी? एड, एड मतलब हेल्प करना, help in delivery of the infant, infant मतलब बच्चा। द सफिक्स ईशियन, ईशियन का मतलब जैसे ऑब्स्टेट्रिशियन में लगा हुआ है, फिजिशियन में लगा हुआ है, म्यूजिशियन में लगा हुआ है, मैजिशियन में लगा हुआ है, इलेक्ट्रीशियन में लगा हुआ है, इसका मतलब होता है एक्सपर्ट। जो एक्सपर्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? इसको मिटा दिया जाए, हाँ, जो एक्सपर्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? उसके आगे आखिरी में लगा जाता है सफिक्स ईशियन, ठीक है, मैजिशियन जनरली। अब ऑब्स्टेट्रिक्स, ऑब्स्टेट्रिक्स, ऑब्स्टेट्रिक्स क्या होता है? ऑब्स्टेट्रिक्स कहाँ गया? हाँ, has only has only within last 150 years, पिछले डेढ़ सौ सालों में क्या हुआ है, एक रिस्पेक्ट, uh, एक रिस्पेक्टेबल स्पेशलिटी हो गई है। ऑब्स्टेट्रिक्स क्या होता है? uh, अभी हमने देखा ना यहाँ पे ये ऑब्स्टेट्रिशियन, मिडवाइफ्स, अभी रिसेंटली ये एक रिस्पेक्टेबल स्पेशलिटी, स्पेशलिटी हो गई है। क्यों हो गई है भाई? रिसेंटली हुआ क्या है कि बच्चों की जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हुई थी, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट ये अभी रिसेंटली डिक्लाइन कर गई है। इसकी वजह से क्या हुआ, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सरवाइव कर रहे हैं इन डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्रीज। क्यों ऐसा हो रहा है? Due to these people. Obstetri obstetrics आ गए हैं, मेडिकल जो है अचीवमेंट्स हमने, मेडिकल एडवांसमेंट्स हुई है हमारे पास में।
तो अब जो है बच्चे एक होते हैं, दो होते हैं, तो पेरेंट्स हो जाते हैं ठीक है दोनों सर्वाइव कर जाएंगे। पहले लोग नौ नौ दस दस बच्चे कर लेते थे क्योंकि उनको पता नहीं होता था कि मिडवाइफ सर्वाइव करा पाएगी कि नहीं करवा पाएगी, या हमारा मेडिकल उतना एडवांस नहीं था, ठीक है। तो उसमें नौ बच्चे किए, दस बच्चे किए, उसमें से चार ही बचे या पाँच ही बचे, ठीक है। तो ये ऑब्स्टेट्रिक्स की वजह से हुआ है कि बच्चे जो है वो सर्वाइव करना शुरू कर गए हैं, इसकी वजह से हमें काफ़ी हेल्प हुई है। आगे चलो, कहाँ गया, हाँ, 1834 में प्रोफेसर विलियम पी डीवीज ने अज्यूम किया था, assumed the first chair of obstetrics at the University of Pennsylvania. Pennsylvania में इन्होंने पहला चेयर डाला था। ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन तो है नहीं, पर ठीक है। And had to brave considerable medical contempt and ridicule at result. अब उसकी रिडिक्यूल का मतलब किसी का मजाक उड़ाना, उनका बहुत मजाक उड़ाया गया इसके वजह से। अरे अब इस, इसके लिए भी जो है लोग रहेंगे, मेडिकल स्पेशलिटी चाहिए, और इनको कंटेम्प्ट भी किया गया था। The delivery of children was then considered beneath the dignity of medical profession. इसको मेडिकल प्रोफेशन के नीचे कंसिडर किया जाता था उस टाइम पर, बट इन्होंने ऐसा किया कि एक बेंच बनाई जिसमें इन्होंने ऑब्स्टेट्रिक्स रखा था यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। अब एडजेक्टिव आ जाओ, इसका एडजेक्टिव क्या है? ऑब्स्टेट्रिक्स, ऑब्स्टेट्रिक्स, ऑब्स्टेट और इसका ऑब्स्टेट्रिकल, ऑब्स्टेट्रिकल, ऑब्स्टेट्रिकल। आगे चलो, अब चिल्ड्रन, पीडिया पहले बताया था, पीडियाट्रिशियन, पीडियाट्रिशियन, पेडोस, पेडोस का मतलब होता है चाइल्ड, इएट्रिया, इएट्रिया का मतलब होता है मेडिकल हीलिंग, ठीक है, इशियन हेल्प एक्सपर्ट, तो जो बच्चों का मेडिकल हीलिंग करता है और जो बच्चों के मेडिकल हीलिंग करने में एक्सपर्ट होता है उसको क्या बोलोगे? पीडियाट्रिशियन। पीडियोस का, पेडियोस का मतलब क्या होता है? चाइल्ड ग्रीक में। आगे चलो, पीडियाट्रिक्स, पीडियाट्रिक्स क्या होता है? Etymologically medical healing of child, बता दिया अभी इसका एडजेक्टिव पीडियाट्रिक। अच्छा, पेड से और भी वर्ड आया है, लेकिन ये, ये देखो पेडोज है और एक पेड होता है, दोनों अलग अलग है। पेड का मतलब होता है पेडस, पेड का मतलब होता है पैर, फुट, देखो pedis, pedis foot, pedestal, pedal, pedestri, pedestrian, pedestrian आपने देखा होगा इस तरह का जेब्रा क्रॉसिंग बना होता है, उस पर कौन चलता है? पेडेस्ट्रियन चलते हैं, ठीक है, पैदल यात्री, पेडेस्ट्रियन। पेडल, साइकिल में क्या होता है? पेडल होता है, पैर से आया है, पेडिस फुट, पेडेस्टल वहीं से आया है। Despite the identical spelling in the English has no relationship to Greek pedos, ठीक है, भले ही प्रोनाउंसिएशन सेम है, स्पेलिंग भी लगभग एक जैसा लगता है, पर ग्रीक से इसका कोई रिलेशन नहीं है, ये english वर्ड है पेड। अब पेडागॉजी, आपको पता ही है पेडागॉजी, देखो यहाँ लिखा हुआ है पेडागॉजी, अगर कोई पेडागॉगी बोलता है तो it is wrong. Pedagogy which combines pedos with agogos, agogos देखो पीपल से रिलेटेड होता है, ठीक है, पेडोस चिल्ड्रन। आगे चलो, Leading to the etymological the leading of children, जो लीड करता है चिल्ड्रन को, पेडागॉजी, ठीक है। अब बच्चों को पढ़ाने के लिए पेडागॉजी, चाइल्ड पेडागॉजी पढ़े, बच्चों को कैसे उस रास्ते में आप लीड कराओगे कि वो अच्छे से किसी चीज़ को समझ जाए। And what, what to do you, क्या, and what do you lead them, ठीक है। अब किस तरफ आप ले जाते हो, to learning, to development, to growth, to maturity. किस तरफ ले जाते हो, लर्निंग की तरफ, डेवलपमेंट की तरफ, ग्रोथ की तरफ और मैच्योरिटी की तरफ। From the moment of birth infants are led by adults. जब से बच्चे पैदा होते हैं एडल्ट्स उसको, उनको लेड करते हैं, लेड मतलब आगे बढ़ाना। They are taught first by parents then by teachers to be self sufficient. क्यों पढ़ाया जाता है? ताकि वो सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, to fit into the culture, culture में फिट हो जाए, in which they are born, जिसमें वो पैदा हुए। Hence pedagogy which by derivation means the leading of child refers actually to the principles and methods of teaching. अभी हम लोग बीएड में पढ़ के आए हो कि प्रिंसिपल्स और जो मेथड्स ऑफ टीचिंग होते हैं उसमें चाइल्ड पेडागॉजी पढ़ाई जाती है। हर सब्जेक्ट की खुद की भी एक पेडागॉजी होती है कि english को कैसे पढ़ाना है, जिमेट जियोमेट्री को कैसे पढ़ाना है, मैथमेटिक्स का बहुत ढेर सारा पार्ट है उसको कैसे पढ़ाना है, सबकी एक अलग अलग पेडागॉजी है। College students majoring in education take certain standard pedagogy courses, ठीक है। जैसे हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हमने पढ़ा हुआ है, एजुकेशनल साइकोलॉजी बीएड में हमने पढ़ा हुआ है, द साइकोलॉजी ऑफ एडोलेसेंट है मेरा एमए साइकोलॉजी में था, प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग ये भी बीएड में है। तो ये जब आप एजुकेशन कोर्सेज करते हो तो वहाँ पे आपको पेडागॉजी पढ़ाया जाता है। क्यों? क्योंकि these courses deal with the children only. Adjective pedagogical, pedagogue, pedagogue is words as pedagogy, ठीक है। The but pedagogue is an unhappy history, ठीक है, ये एक इसकी एक खराब दुखद हिस्ट्री है। From its original neural meaning of teacher it has deteriorated to the point where it refers today to a narrow minded, straight laced, old fashion dogmatic teacher. अच्छा, जब इसका ओरिजिनल मीनिंग था जो पेडागॉग का, जो पेडागॉग ये इसका ओरिजिनल मीनिंग क्या था कि टीचर, ऑफ टीचर, लेकिन हिस्ट्री के साथ में इसकी मीनिंग बदलती गई और डिटोरिएट होती गई। और आज के दिन में अगर आप किसी को पेडागॉग बोलते हो इसका मतलब क्या है, वो एक नैरो माइंडेड पीपल है, स्ट्रेट लेस्ड है, ठीक है, ओल्ड फैशनड आदमी है, डॉगमेटिक टीचर है, मतलब एकदम ओल्ड एथिक्स के तरह पढ़ाता है, मतलब यही करना है। वो टीचर नहीं होते खूसट कि तुम नहीं पढ़ोगे तो पिटाई लगेगी, तुम्हारे मुर्गा बना देंगे, पीटते भी हैं, उस तरह का टीचर बन जाएगा वो। तो ये एक अगर आप किसी टीचर को बोलते हो कि आप यार बड़े पेडागॉग हो, इसका मतलब क्या हुआ कि वो बता रहा है कि तुम एक ओल्ड फैशन डॉगमेटिक टीचर आज के टाइम में, ठीक है। अच्छा, विद टाइम एंड कल्चर जो मीनिंग होते हैं वर्ड्स के वो चेंज होते रहते हैं। अब देखो पेडागॉग, बच्चों को मार्गदर्शन करने वाला, डेमागॉग, डेमागॉग डेमोग्राफी यहीं से आएगा, जो पीपल लोगों को, डेमोक्रेसी भी यहीं से आया है, जो लोगों को गाइड करेगा, has also deteriorated in meaning. ये अब देखो इसका भी मतलब होता है, इसका भी पहले अच्छा मीनिंग था, डेमोगॉग का भी, जो लोगों को गाइड करे। लेकिन अभी क्या है कि इसका मतलब भी डिटोरिएट हो गया है। अब इसका मतलब है कि जो लीडर होता है, जो लीडर लोगों को क्या करेगा, मिसलीड करेगा। पहले लीड करने की बात थी, अब मिसलीड हो गया। Demagogue today is actually who attempts in essence to mislead the people, a politician who foments discontent among the masses. वो क्या करता है, लोगों के बीच में अराजकता फैलाता है, सिंपल सा बात। Rousing them to fever pitch by wild oratory, मतलब इन्फ्लेमेटरी स्पीच देगा, कहेगा कि देखो ऐसा है, जैसे आजकल जो है आजकल के जो नेता लोग हैं वो पब्लिक इवेंट्स में जाते हैं और कुछ भी इन्फ्लेमेटरी आग लगाऊ भाषण देके चले आते हैं और लोग भड़क जाते हैं। जैसे आजकल हिंदू मुस्लिम वाला बहुत ज़्यादा चल रहा है, बेवकूफ़ों वाली हरकतें हो रही हैं, ये सब नहीं होनी चाहिए। In an attempt to be voted in the office, बस ये सब कि, किस लिए हो रहा है, बस ऑफिस में वोट हो जाए, हमको जल्दी से इलेक्शन में हमको सीट मिल जाए, हम कहीं किसी राज्य के मंत्री बन जाए, इसी के लिए परेशानी है सारी। ये काम बीजेपी बहुत अच्छे से करती है। सारे बीजेपी के नेता लगभग सब क्या हैं, डेमोगॉग हैं। Once elected demagogues use political power, अब ये पॉलिटिकल पावर का इस्तेमाल करते हैं किस लिए, अपना ओन पर्सनल एम्बिशन और फॉर्च्यून को अचीव करने के लिए, खुद की कार खरीद लिए, खुद की बिल्डिंग बना लिए, इसके लिए। Many leaders of the past and present in the country around the world have been accused of demagoguery, और पूरे वर्ल्ड में बहुत ढेर सारे पॉलिटिकल लीडर डेमागॉगरी के लिए फेमस हैं। डेमागॉगी रिसेंटली अमेरिका में भी ट्रंप का हुआ था सीन। स्किन डीप, अब देखो डर्मेटोलॉजिस्ट के बारे में बात हो रही है। Whose speciality in dermatology is uh, is so named by Greek derma, derma मतलब स्किन, एडजेक्टिव डर्मेटोलॉजिकल, ठीक है, ए एल लगा दिया, इसका मतलब क्या है, ये एडजेक्टिव है। See the syllables derma, derma in English words and uh, English word and you will know there is some reference to skin. Derma कहीं भी आता है, इसका मतलब वो सिंपल सा बात है कि वो स्किन उसमें जरूर है। हाइपोडर्मिक, हाइपोडर्मिक, हाइपो जब अंदर जाएगा, जब needle penetrates under, under the skin, अंदर जाएगा, ठीक है, अंडर द, और आउटर लेयर क्या, outer layer of the skin क्या होती है, एपिडर्मिस, एपिडर्मिस। स्किन के तीन लेयर होते हैं, आउटर लेयर जो होता है एपिडर्मिस, एपिडर्मिस, बीच वाली मेसोडर्मिस, मीजोडर्मिस, और अंदर वाली इंडोडर्मिस, ठीक है। तो जो एपिडर्मिस के अंदर जाके लगेगी वो कौन सी है, हाइपोडर्मिक नीडल है। अब देखो outer most layer of the skin क्या, क्या होती है, एपिडर्मिस। टैक्सीडर्मिस्ट, इसका भी मतलब कहीं ना कहीं स्किन से रिलेटेड है। टैक्सीडर्मिस्ट का क्या मतलब हुआ, जो आदमी इस जो स्किन के अंदर कुछ कुछ भर करके उसको बेचता हो, ठीक है, या उसको प्रिपेयर करता हो, prepares stuffs and mounts the skins of animals, animals के स्किन को वो भरता है।
अब पैकीडर्म, अच्छा आपने देखा होगा शेर की खाल के अंदर ढेर सारा रुई भर दिया और शेर जैसा लग रहा है वो, वो क्या है? टैक्सीडर्मी है। पैकीडर्मी क्या होता है? पैकीडर, pachyderm is an animal with an unusually thick skin, simply elephant, hippopotamus. Pachyderm जिसका स्किन मोटा हो, मोटी स्किन का जो एनिमल होता है उसको पैकीडर्म कहते हैं। एलिफेंट, हिपोपोटामस, राइनोसेरस और डर्मेटाइटिस। डर्मेटाइटिस ये जनरली नेम है किसके लिए? Any skin inflammation, irritation, infection. Dermatit, dermatitis आ गया रेड कलर, अच्छा चलो डर्मेटिस, डर्मेटिटिस, ठीक है, डर्मेटिस्टिस, डर्मेटिटिस, डर्मेटिटिस, ये क्या है? किसी भी तरह का स्किन इन्फेक्शन। अब देखो आईज के बारे में बात करते हैं। Ophthalmologist, PH preceding TH, ophthalmos इसका मतलब आईज, कलर चेंज कर ले जरा, और लोगोस का मतलब साइंस और study. The speciality, the speciality is ophthalmology. अब देखो ऑप्थेल्मोलॉजी उसकी स्पेशलिटी है, किसकी स्पेशलिटी है? आई की। ऑप्थेल्म, क्या है? ऑप्थेल्मोस, ऑप्थेल्मोस ग्रीक वर्ड है, आई से रिलेटेड है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट वो आदमी जो आई में एक्सपर्ट है। एडजेक्टिव क्या है? ऑप्थेल्मोलॉजिक, ऑप्थेल्मोलॉजिकल, ऑप्थेल्मोलॉजिकल, ठीक है। An earlier title for this physician still occasionally used is oculist. इसके लिए आज भी ऑक्यूलिस्ट इस्तेमाल होता है। फ्रॉम लैटिन ऑक्यूलस का मतलब आई। देखो ये ग्रीक था, ये लैटिन है, oculus, oculist. A root on which following English words are also built. Ocular, ये भी ऑक्यूलस पे बना है। मोनोकल, सिंग, देखो monocle single eye, single lens. Binocular, binocular आपको पता है, आप देखते हो दूर की चीजें। फील्ड ग्लासेस, देखो an adjective that refers to the eye. Ocular, आपको ऑक्यूलर डिजीज है, आई की डिजीज है, ठीक है। मोनोकल देखे होगे पहले लोग एक आंख में ऐसे लगा करके लेंस देखते थे कुछ और उसको फिर ऐसे नीचे रख देते थे पॉकेट में। बहुत ढेर सारे लोगों का देखा होगा, ब्रिटेन में बहुत ज़्यादा लोग शुरू में इस्तेमाल करते थे monocle. Sported by characters of old, देखो ओल्ड मूवीज में जो है कैरेक्टर्स इस्तेमाल करते थे British so called upper class, upper class इस्तेमाल करते थे जनरली विक्टोरियन एज में। फील्ड ग्लासेस, बाइनोकुलर, दूर की चीज़ें पास दिखा देता है, बाई मतलब दो। And strange, and strangely enough inoculate, inoculate जो है उसमें भी देखो ऑकुलेट है, but when you are inoculated against a disease an eye puncture और hole is made in your skin through which serum is injected. Basically जब आपको इंजेक्शन लगाया जाता है तो आपके स्किन में एक छेद हो जाती है ना, तो उसको भी कहते हैं कि देखो एक आई बन गई है, तो वहीं से इनोकुलेट भी बन गया है। देख रहे हो कहाँ कहाँ से मीनिंग आ रही है।
आगे चलो, डू नॉट कंफ्यूज ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट और oculist, a medical specialist with two other practitioners. देखो ये दो जो लोग हैं ये मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, इनको दो लोग और हैं जो आई से ही काम कर, आई के ही चीज़ों से काम करते हैं, बट वो डॉक्टर नहीं है, उनसे कंफ्यूज नहीं करना है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ऑक्यूलिस्ट ये दोनों आई के डॉक्टर हैं, और ऑप्टोमेट्रिस्ट और ऑप्टिशियन ये दोनों चश्मा बनाने वाले हैं। ऑप्टोमेट्रिस्ट आर नॉट फिजिशियंस, देखो ये, ये फिजिशियन नहीं है, ये मेडिकल प्रोफेशन नहीं है। And do not perform surgery, ये परफॉर्म नहीं करता सर्जरी, या ये ड्रग भी एडमिनिस्ट्रेट नहीं कर सकता है। मतलब एडमिनिस्ट्रेटर जो देखो एडमिनिस्टर का मतलब होता है किसी को देना या प्रिस्क्राइब कर देना, वो एडमिनिस्टर नहीं कर सकता ड्रग भी। They can not, they can not prescribe you drugs. They measure vision, वो विजन को मेजर करेंगे, जैसे कि ग्लूकोमा का टेस्ट करेंगे, और प्रिस्क्राइब क्या करेंगे, ग्लासेस को, और फिट करेंगे ग्लासेस को, भैया हमको माइनस टू पॉइंट जीरो का बना दो चश्मा, ठीक है। ये कौन कौन, ये काम कौन करेगा, ऑप्टोमेट्रिस्ट। और ऑप्टिशियन जो होता है, फिल एन ऑप्टोमेट्रिस्ट और ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट प्रिस्क्रिप्शन, ये क्या करेगा, ऑप्टिशियन जो ऑप्टोमेट्रिस्ट जो मेजर करके दिया कि देखो भैया ऐसा है माइनस टू वाला बना दो। अब जैसे दुकान पे गया, दुकान वाले ने आपका नाप लिया, भैया कितना पावर है, ठीक है भैया कल आइएगा, तो क्या करेगा, अपना मेजरमेंट उठा के ऑप्टिशियन को दे देगा, ऑप्टिशियन लेंस को जो है सेट करेगा, उसकी पॉलिशिंग करेगा, उसको फिट करेगा और फिर आपको दे देगा। या फिर ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट यानी डॉक्टर ने भी, आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर भी कभी-कभी आपका मेजर करता है और बताता है ये सब चीज़ें। तो ये क्या करेगा, ग्राइंड करेगा लेंसेज को अकॉर्डिंग टू द स्पेसिफिकेशंस, और ये एग्जामाइन नहीं करेगा पेशेंट को, ठीक है, ऑप्टिशियन एग्जामाइन नहीं करेगा पेशेंट को। ऑप्टोमेट्रिस्ट कंबाइंस ग्रीक ऑप्सिस और ऑप्टिकॉस, ऑप्टिकॉस साइट और विजन विद मेट्रॉन, मेट्रॉन का मतलब मेजरमेंट होता है। Optometrist by etymology is one who measures vision, ऐसा आदमी जो आपके आंखों की जो है विजन को मेजर करेगा और बताएगा आपकी आंखें ठीक हैं कि पास का नहीं दिख रहा है कि दूर का नहीं दिख रहा है, तो कितना पास का नहीं दिख रहा है, कितना दूर का नहीं दिख रहा है, कितना पावर है। तीन डिजीजेज हैं, पता है, ढूंढ के बताओ आप कमेंट में लिखो, एक बता दे रहा हूँ, मायोपिया। अच्छा ऑप्टोमेट्री, चलो जो स्पेशलिटी है उसको optometry. Optician is built on opsis, optikos और ऑप्सिस, ऑप्टिकॉस और प्लस इशियन, एक्सपर्ट, ठीक है, जो ऑप्टिक्स का एक्सपर्ट हो, ठीक। आगे चलो, लाइट एडजेक्टिव क्या है, ऑप्टोमेट्रिक, ऑप्टोमेट्रिकल, ऑप्टिकल। आगे चलो, इटर्नस इनसाइड, पता है english वर्ड क्या है, लिख लो। गाइनी वुमेन, english वर्ड क्या है, लिखो भाई, गायनिकोलॉजी, गायनिकोलॉजिस्ट, ये गायनिकोलॉजी। ऑब्स्टेट्रिक्स मिडवाइफ लिखो, ऑब्स्टेट्रिशियन, पेडोस, तो यार मैं सब क्यों बता रहा हूँ, लिखो तुम लोग अपने से। यहाँ वीडियो पॉज करो और इसको लिखो अपने कॉपी में।
मोनोस वन, मोनोकल। चलो इनका प्रोनाउंसिएशन करो। Intern, gynaecology, gynaecological, obstetrics, obstetric, obstetrical, paediatrics, paediatric, pedagogy, pedagogical, pedagogue, demagogue, demagoguery, demagogic, demagogic, gogic, demagogic, ठीक है। बहुत ढेर सारे प्रोनाउंसिएशन है। Dermatology, dermatological, hypodermic, epidermis, taxidermist, taxidermy, pachyderm, dermat dermatitis, ophthalmology, ophthalmological, oculist, ocular, monocular, binocular, inoculate, optometrist, optometry, optometric, optometrical, optician, optics, optical. अब आगे चलो, ये है क्वेश्चन। अब यहाँ पे वीडियो पॉज करो और इसको मिलाओ, ये मैं नहीं बताऊंगा, अपने से सॉल्व करो, अपने से जितना सॉल्व करोगे उतना बढ़िया। इसको भी यहाँ वीडियो पॉज करो और इस यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है। देखो यहाँ पे पैकीडर्म है ना एक वर्ड, पैकीडर्म का क्या मतलब होता है? जिसकी स्किन मोटी हो। देखो यहाँ मिला लो, एक बता दिया। चलो आगे, ये वाला करने में मजा आती है ना, हम लोग ये वाला करते हैं। Does a treatise and obstetrics deal with child birth? बताओ भाई। हाँ बिल्कुल करता है। Does gynaecology deal with female reproductive hormone? बिल्कुल सही बात है। Is paediatrics concern with the disease of old age? नहीं, वो जेरेंटोलॉजिस्ट होता है, जेरेंट्रिक्स। चलो, does does pedagogy refers to teaching? Pedagogy हाँ बिल्कुल। Is pedagogue an expert teacher? Pedagogue हाँ, बट प्रॉब्लम क्या है कि समय के साथ में इसकी मीनिंग बदल चुकी है, बताए थे ना। चलो, is demagogue interested in the welfare of people? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों करेगा वो तो लोगों को, पहले अच्छा था, पहले मीनिंग क्या थी इसकी, जो लीड करता है लोगों को, पर बाद में डेमोगॉग सारे नेता लोग दुष्ट हो गया और कल्चर और टाइम के साथ में इसका मीनिंग बदल गया। Is a lion a pachyderm? क्या लायन की स्किन मोटी होती है? नहीं होती है भाई, वो पतला दुबला आदमी है। Is the epidermis one of the layer of the skin? बताया अभी तीन लेयर होते हैं, एपिडर्मिस, मेसोडर्मिस और क्या है ये लास्ट वाला, हाइपोडर्मिस। एपिडर्मिस है, हाँ बिल्कुल है। आगे चलो, Is dermatitis an inflammation of the one of the limbs? नहीं, स्किन का प्रॉब्लम है ये नाइन्थ का, नो। किसी तरह का इन्फ्लेमेशन होगा, इन्फेक्शन होगा, किसमें? डर्मा, स्किन की बात है। लिम्ब का मतलब क्या होता है? हाथ पैर। Is a taxidermist a medical profession? Taxidermist जो होता है क्या मेडिकल प्रोफेशन है? नहीं, बिल्कुल नहीं है।
Is an ophthalmologist, taxiderm होता क्या है पता है ना, जो स्किन को स्टफ करता है, भरता है उसमें कुछ कुछ। Is an ophthalmological, sorry, is an ophthalmologist a medical doctor? Ophthalmologist, हाँ बिल्कुल डॉक्टर है ये। किसका डॉक्टर है? आँख का। Is an optometrist medical doctor? नहीं, अभी पता करके आए हम लोग, नहीं है वो। वो क्या करता है? मेजरमेंट करता है आँख की खराबी का। ऑप्टिशियन क्या प्रिस्क्राइब करता है ग्लासेस को? वो प्रिस्क्राइब नहीं करता, वो बनाता है ग्लासेस। ऑप्टोमेट्रिस्ट नाप के उसको दे देगा, वो बना देगा, ये पेशेंट से डील नहीं करता ऑप्टिशियन, ठीक है। चलो अब इन वर्ड्स को यहाँ वीडियो पॉज करो और यहाँ पे इन वर्ड्स को लिखो, क्या क्या वर्ड तुम्हारे दिमाग में आ रहे हैं। एक व्यक्ति जो चाइल्ड डिलीवरी में स्पेशलिस्ट है, एक व्यक्ति जो सॉरी स्किन इन्फ्लेमेशन को क्या बोलते हैं, डर्मेटाइटिस, अभी पढ़ के आए हो। आ, आ, जो ऑप्टिकल इक्विपमेंट बेचता है उसको क्या कहते हैं, इन सबको करो। यहाँ पे भी वीडियो पॉज कर लो, यहाँ पे भी कर लो इसको, और इसको मिलाओ। फिर वन आइड लेंस को क्या बोलते हैं, मोनोकल, और यहाँ आंसर है, इसको मिला लो। और इसी के साथ में सेशन 5 खत्म होता है। तो अब हम लोग अगला करेंगे सेशन 6, जो कि चैप्टर 4 का आखिरी सेशन होगा, और फिर हम लोग चैप्टर 5 शुरू कर, शुरू करेंगे। तो बाय बाय, अगले वीडियो में मिलते हैं।